Fit India campaign powered by Pep Juice, यानी पेप जूस ऐसा जो बढ़ाए हमारा स्टैमिना, करे हार्मोन्स को बैलेंस और दे इंस्टेंट एनर्जी। और ये आपको मिलेगा आपके अपने जिम में या फिर कॉल करें 8010727232 पर।
नमस्कार, स्वागत है आपका नेशन लाइव IPTV में। जैसा कि आप जानते हैं कि हम एक हेल्थ सेगमेंट को डील कर रहे हैं और लोगों को अवेयर कर रहे हैं कि वो अपनी सेहत का ख्याल रखें। आज हमारे सामने जो मौजूद है, जो हमसे बातचीत करेंगे, जिन्होंने अपना करियर एक टीचिंग प्रोफाइल से स्टार्ट किया, उसके बाद उन्होंने GEORGIANS ACADEMY की स्थापना की 8 साल पहले। GEORGIANS ACADEMY के ऑनर हमारे सामने मौजूद है और हेल्थ सेगमेंट को लेकर और एजुकेशन सेगमेंट को लेकर हम उनसे कुछ खास बातचीत करेंगे। सो सर, स्वागत है आपका हमारे शो में।
धन्यवाद।
सर, सबसे पहले हमारे दर्शक ये जानना चाहेंगे कि आप हमारी जर्नी के बारे में, अपनी जर्नी के बारे में कुछ बताइए हमें।
अगर मैं अपने बारे में बताऊं, मेरा नाम कुंवर प्रताप सिंह है और मैं Georgians defence academy, जिसको कि Georgians Academy for Professional Studies के नाम से भी जानते हैं, मैं इसका डायरेक्टर हूं और इसका को ओनर हूं। मैं अपनी जर्नी को देखूं तो एक फ़ौजी बैकग्राउंड से बिलोंग करता हूं। मेरे डैड इंडियन आर्मी में थे एंड 1994 में रिटायर्ड हुए। बचपन में मैं राष्ट्रीय मिलिट्री स्कूल गया।
बिल्कुल।
मैंने राष्ट्रीय मिलिट्री स्कूल बेलगाम से पढ़ाई करी है। जब हम राष्ट्रीय मिलिट्री स्कूल की बात करते हैं तो ये मिनिस्ट्री ऑफ Defence के द्वारा चलाए हुए स्कूल हैं, जो कि इंडिया में सिर्फ 5 स्कूल हैं।
जी।
वहाँ जाने के बाद मेरा Defence की तरफ इंक्लिनेशन और स्ट्रॉन्ग रहा एंड एज यूजुअल जो हर एक राष्ट्रीय मिलिट्री स्कूल का बच्चा जो फ़ौज में जाना चाहता है, मैंने भी फ़ौज के लिए ट्राई किया। मैं भी आर्मी ऑफिसर बनना चाहता था, बट सरकमस्टांसेस ने मेरे को अलाउ नहीं किया। एंड उसके बाद फिर मेरे को दूसरा करियर देखना था। मैंने एजुकेशन की तरफ अपना करियर बनाया। मेरा इंक्लिनेशन था एजुकेशन की तरफ, करियर काउंसलिंग मेरे एरिया ऑफ इंटरेस्ट था। तो इकोनॉमिक्स मेरा सब्जेक्ट था, कॉमर्स बैकग्राउंड का था मैं, तो मैं I started as economics teacher and I started my education career from Bareilly in UP। वहाँ से मैंने टीचिंग करियर शुरू किया एंड आफ्टर that मैं General BC Joshi Army Public School Pithoragarh, वहाँ पे मैं एज ए इकोनॉमिक्स टीचर रहा। वहाँ पे मैंने एज ए ऑफिशियल प्रिंसिपल भी ऑफिशिएट किया वहाँ पे जो है। फिर 2005 में मैं दिल्ली आया।
जी।
After a small so-called initiative that I taken by me, that I wanted to do something big, and one of my mentor, he encouraged me that if you want to take a challenge, तो बड़े शहर में जाके चैलेंज लो, वहाँ पे आपको पता चलेगा कि आप कितना एक्सप्लोर कर सकते हो अपने आप को।
Okay,
तो 2005 में दिल्ली आए and again I worked with a school in Dwarka from 2006 to 2013. In the meantime, I kept on working on my vision, that is career counseling. I am a CBSE certified counselor and बच्चों को गाइड करना मेरा एक पैशन है। इसी पैशन को एक बड़ा शेप देने के लिए 2013 में मैंने और मेरे फ्रेंड ने मिलकर के ये GEORGIANS ACADEMY for professional studies को स्टैब्लिश किया।
yes,
and वहाँ से हमने बच्चों को एनकरेज करना शुरू किया। हम स्कूल्स को रीच करते थे, वहाँ जाके करियर काउंसलिंग सेशन करते थे। एंड सिंस Defence मेरे दिल के करीब रहा है, सो Defence की तरफ जो था ना मेरा शुरू से एक इंक्लिनेशन रहा।
ji ji,
तो हमने कहा कि पहले हम डिफेंस सेक्टर को एक्सप्लोर करते हैं एंड डिफेंस सेक्टर के अंदर में हमने फिर काम करना शुरू किया। छोटे से स्टेप्स लिए, धीमे धीमे लोगों का बिलीव बढ़ा और आज 8 साल हो चुके हैं हमारे को। और इन 8 सालों के अंदर में 227 फौजी ऑफिसर्स मेरे एकेडमी से बच्चे रिकमेंड होकर के National Defence Academy, Officers Training Academy, Indian Military Academy, Naval Academy, Air Force Academy, इन सब में ट्रेनिंग कर रहे हैं। बहुत सारे मेरे स्टूडेंट्स पास आउट होकर के इस समय अलग अलग जगहों पे पोस्टेड हैं, सर्व कर रहे हैं। And by the grace of God, इन 8 साल के अंदर में we have been able to give UPSC All India rank 1 in NDA 142. In NDA 144 entry, we were able to give UPSC All India rank 7.
okay
In Army Technical entry, we have been able to give All India rank 2.
okay
And this year again in 145, I'm expecting the All India rank 1 from my academy. I'm waiting for the merit list to come.
okay
So that's what we are there today.
okay. जैसे सर ने बहुत अच्छी बात बताई कि एक बहुत लॉन्ग लास्टिंग जर्नी रही है आपकी। और बेसिकली मैं आपको बताना चाहूँगा सर, जो ये हमारा शो है ये हम हेल्थ अवेयरनेस के लिए कर रहे हैं, लोगों को एजुकेट करना चाहते हैं कि वो कैसे अपने सेहत का ख्याल रखें। और इस शो का नाम है फिट इंडिया, जिसको स्पॉन्सर कर रहा है पेप जूस। पेप जूस एक इंस्टेंट एनर्जी ड्रिंक है जो हमारा स्टेमिना बूस्ट करता है और हमारी सेहत का ख्याल रखता है, और ये हार्मफुल नहीं है क्योंकि ये आयुर्वेदिक है। तो सर, सबसे पहले मैं आपसे ये जानना चाहता हूँ कि आपके अनुसार, जैसे कि आप डिफेंस में डील करते हैं, तो आपके अनुसार आपको कैसा लगता है कि एक अच्छी सेहत क्या होती है? What is good health?
देखो, एक अच्छी सेहत की जब हम बात करते हैं तो सबसे बड़ा, अभी हमने देखा रिसेंटली कोरोना ने हमारे को अफेक्ट किया था, पूरा वर्ल्ड कोरोना से अफेक्टेड था।
जी
इसमें if you look at European countries में सबसे ज़्यादा लाइफ को लॉस हुआ, and whereas the countries like African countries, Asian countries, वहाँ पे आप देखोगे तो casualty as per the in proportion to their population कम हुई।
जी बिल्कुल बिल्कुल,
उसके पीछे एक बहुत बड़ा रीज़न था कि जो गरीब देश जितने भी हैं वहाँ पे we depend a lot on our immunity system, whereas in European countries they depend a lot on their medicinal system, they depend on their health services that is being provided.
या definitely, या
So यहाँ पे कोरोना के केस में हमारी इम्यूनिटी ने हमारे को बहुत हेल्प किया और हमने देखा कोरोना के टाइम पे लोग काफ़ी अवेयर भी हुए एंड बहुत सारे लोग गिलेऊ जो होता है उसका जो होता है ना जूस पीने लग गए और कई की तरीके के जो होता है ना इम्यूनिटी बूस्टर्स जो होता है ना लोगों ने घर में होम रेमेडी, because market में जाना अलाउड नहीं था, घरों में बना बना करके लोगों ने काढ़े पिए और इन सब चीज़ों का फर्क पड़ा।
बिल्कुल।
सो कहीं ना कहीं जो जब हम हेल्थ की बात करते हैं तो अगर हम देखें, हम एजुकेशन की बात करूं तो एजुकेशन सेक्टर के अंदर में भाई एक बच्चा एजुकेशन में अच्छा तभी कर सकता है जब वो हेल्दी है, because healthy mind prevails in healthy body.
बिल्कुल definitely, या डेफिनेटली,
So एक बच्चा जो हेल्दी है वही बच्चा एकेडमिक्स में भी अच्छा परफॉर्म कर सकता है। और जहाँ पे हम डिफेंस की बात करते हैं तो वहाँ पे तो हेल्थ अपने आप में एक बहुत बड़ा जो है पैरामीटर आ जाता है, because defence के अंदर में you have to be mentally as well as physically fit to take up all the challenges.
बिल्कुल बिल्कुल definitely
And the challenges are, the life in defense is not normal all the time. At that time the life is totally different, where you don't know that what is the time of breakfast, what is the time of lunch, what is the time of dinner. Okay, you have to mold yourself according to the circumstances, and that can only be possible when you are physically fit.
definitely sir. So sir, जैसे आज हम बात करें, हम एयर पोल्यूशन की बात करें, दिल्ली नंबर 1 है। दूसरी बात हम करें जो फूडिंग स्टाइल है आजकल की जो यूथ की, उसमें हम देखेंगे कि आउट ऑफ the box जाकर वो जो जंक फूड को प्यार कर रहे हैं और कई सारी चीज़ें हैं जैसे नशीले पदार्थों का इस्तेमाल कर रहे हैं, और हम जो खाना भी आज ले रहे हैं वो अडल्ट्रेट है। सो कुछ भी ऐसा नहीं है जो शुद्ध है। तो फिर जो न्यूट्रिशन हमारी बॉडी को चाहिए, जो एलिमेंट्स हमारी बॉडी को चाहिए, वो कैसे आएंगे?
देखिए, सबसे पहले तो हमारे को इस चीज़ को समझना पड़ेगा कि हम जितना ज़्यादा हम यूरोपियन से अट्रैक्ट हो रहे हैं, तो हमने क्या किया है यूरोपियन कंट्रीज से, अमेरिकन कंट्रीज से, rather than taking the fitness from them, what we took from them is junk foods.
Yeah right.
So we have to understand this thing that कि किसी भी कंट्री से या किसी भी सोसाइटी से किससे हमें कुछ लेना है तो उनकी जो अच्छी चीज़ें वो लेनी है, जबकि हम उनकी जो बेकार चीज़ें उनको हम पहले एक्वायर कर लेते हैं। तो जंक फूड्स को हमारा जो ट्रेडिशनल क्या होता था पहले के, अगर आप देखो पहले के लोग जो होते हैं ना हमसे ज़्यादा अच्छी डाइट रखते थे।
लेकिन उनको वो फिजिकली फिट रहते थे because वो फिजिकल काम भी करते थे। अब आजकल को जो वर्क कल्चर आ गया उसके अंदर में क्या most of the time we are sitting on the desk and working. आप जो होता है ना कंप्यूटर पे बैठ रहे हो, लैपटॉप पे बैठ रहे हो, घंटों बैठ रहे हो, तो फिजिकल चीजें नहीं हो रही है। तो एक फिजिकल फिटनेस को एक रिजीम में लाना बहुत जरूरी है उस चीज को, और उसको लाने के लिए जो सबसे जरूरी चीज है जहाँ पे कि मेरा जो मानना है कि अगर हमने फिटनेस को अगर और हेल्थ को अगर अवेयर करना है तो स्कूल के अंदर में आप सबसे ज़्यादा रोल प्ले कर सकते हो, because जो भी इस देश का फ्यूचर है वो स्कूल में है इस समय जो होता ना।
स्कूल से
तो स्कूल्स में आप योगा को प्रमोट करो, स्कूल्स के अंदर में हेल्दी फूड हैबिट्स को प्रमोट करो, बच्चों को जो होता ना अच्छी फूड हैबिट्स की आदत डाले, क्योंकि बच्चा अपने पेरेंट्स की माने ना माने अपने टीचर्स की मानता है।
बिल्कुल बिल्कुल
तो teachers are the source through which a lot of things can be taught जो है।
बिल्कुल।
एंड साथ ही साथ हमें अब दोबारा से एक हेल्दी जो होता ना फूड हैबिट्स की तरफ जाना पड़ेगा एज ए पेरेंट ऑल्सो, जिसमें कि हम अब इंडिया में पहले क्या होता था कि हम बहुत सारी चीज़ें घर में खुद बनाते थे, वो सब चीज़ें मार्केट पे डिपेंडेंट होते चले गए हैं।
डेफिनेटली।
तो उन चीज़ों को दोबारा से एक्वायर करना पड़ेगा, जो हमारे को थोड़ा सा ट्रेडिशंस की तरफ जाना पड़ेगा जो होता ना। अभी जैसे मैं आपको बताता हूँ कि अभी हमारा नेक्स्ट एक प्रोजेक्ट है जो हम धौलपुर में एक बहुत बड़ा कैंपस लेके आ रहे हैं धौलपुर, इसी डिफेंस से रिलेटेड। तो वहाँ पे जब मैं लैंड को देखता हूँ तो मेरे को लगता है कि अब यहाँ पे मेरा विजन है कि वहाँ पे हम एक तरफ जो होता है ना कुछ गाय भी पालेंगे जिसका दूध जो होगा हमारे स्टूडेंट्स को यूज़ करेंगे, कुछ एरियाज में हम वेजिटेबल्स उगाएंगे जो हमारे किचन में यूज़ होंगे। तो इस तरीके से अगर छोटे छोटे इनिशिएटिव्स लिए जाएं तो अपने आप ही हेल्थ हो जाता है, हेल्थ की तरफ इंकरेजमेंट हो जाता है।
डेफिनेटली।
हम इन चीज़ों से कट ऑफ हो रहे हैं, हमें लगता है कि हम मटेरियलिस्ट हो गए क्योंकि मार्केट से जाओ खरीद के ले आओ, एंड हमें लगता है कि हमारे पास टाइम नहीं है, तो टाइम नहीं है तो चीज़ हमारे को टाइम देना पड़ेगा, because at the end of the day we have to understand that which is more important, money is important or health is important. If health is there, then you have money. You can buy money, you can earn money if your health is there, but you can't buy the health with the help of money, because Corona has shown that people had money, but they could not save the life.
Yeah definitely. Yes, definitely. Kunwar sir ने एक बहुत अच्छी बात कही कि हम अपनी, अगर हमारी सेहत सही है तो हम पैसा कमा सकते हैं, लेकिन पैसा हमारे पास बहुत है उसके बावजूद भी हम अच्छी सेहत नहीं पा सकते हैं। उसके लिए हमें अपनी हैबिट्स को चेंज करना पड़ेगा। सर जैसे आप देखते हैं कि हम इंडिया की बात करें, हम वेस्टर्न कल्चर को सीख रहे हैं, वेस्टर्न फूडिंग स्टाइल को अपना रहे हैं, खासकर जो यंगस्टर्स हैं, तो उस बीच में जो हम वेस्टर्नाइजेशन कर रहे हैं अपने देश के अंदर और अपने देश की संस्कृति को थोड़ा सा बैकफुट में लेके जा रहे हैं, उसके बारे में आप क्या सोचते हैं? आप आयुर्वेदा को किस तरह से देखते हैं?
देखो Ayurveda, no doubt Ayurveda is our strength. हमारा जो ट्रेडिशनल मेडिसिनल सिस्टम है that has always been our strength, चाहे वो आयुर्वेदा हो, होम्योपैथी हो, हमारा जो योगा है, ये सब हमारी स्ट्रेंथ है। लेकिन क्या है कि हम जब आज़ादी के बाद से हमारा जो सारा का सारा जो फोकस चला गया कि हमें तरक्की करना है। तरक्की में हमने सोचा कि ओके, हमने इन चीज़ों को, हमने प्रॉब्लम्स का सोल्यूशन की तरफ के लिए हमने यूरोप अमेरिका की तरफ देखा कि वो लोग क्या कर रहे हैं और हमने उसको अडॉप्ट कर लिया विदाउट थिंकिंग की सोल्यूशन हमारे इसमें भी है। हमारे पुराने ज़माने के हमारे ऋषि मुनि जो होते हैं ना, आयुर्वेदा पे थे। आज जो हम आयुर्वेदा की बात करते हैं तो जो आपके आयुर्वेदा के जो हमारे फादर ऑफ आयुर्वेदा हैं, that is Charak, ठीक है, वो कौन से जमाने की बात है जो ना उस टाइम का जो ना कि चरक ने किताब लिख दी थी, चरक संहिता जो है।
Charak, yes sir.
हम अब बात करें तो जो है हमारा जो योगा है वो कितना पुराना है हमारा योगा अपने आप पे। आज जाकर के हम दुनिया को योगा बता रहे हैं, ठीक है, लेकिन हम दुनिया वर्ल्ड ने हमारे योगा को एक्सेप्ट कर लिया, यूएनओ ने सेलिब्रेट करना शुरू कर दिया, लेकिन अभी भी कंट्री के अंदर में एग्रेसिव वे में ग्राउंड लेवल पे योगा को प्रमोट करने के लिए हमारी कंट्री में भी जरूरत है इसके अंदर में।
Ji ji definitely sir. जरूरत है, बिल्कुल सर।
अब देखिएगा कि ये दूसरे कंट्रीज हमारे इस योगा को फटाफट एक्वायर कर लेंगे और पूरी कंट्री में फैल जाएगा, लेकिन हम तब करते हैं वो चीजों को जब वो बाहर से आती है, तब हम उसको ज्यादा हम उसको एक्वायर कर पाते हैं जो उतना, जबकि हमारे को अपनी स्ट्रेंथ को पहचानना है और वहां पे काम करना है जो उतना।
डेफिनेटली
तो आयुर्वेदा तो no doubt it is a great thing, because long run में Ayurveda is working on और making you strong from inside, whereas the allopathic medicine is just giving you instant relief.
या
वो आपको क्या होता है, दर्द हुआ, आपने कोई चीज परेशान, दवाई ले लिया, डॉक्टर ने दवाई दी, आपको आराम मिल गया, बट उसके साइड इफेक्ट बहुत है। Ayurveda is, since it is totally made up of the things which is in our surrounding, nature ने जो दिया है वैसी चीज को हम यूज कर रहे हैं, तो नेचर ने हमारे को हर चीज का इलाज दिया है, ठीक है।
Yes sir, यूज कर रहे हैं दिया है, यस सर।
आप छोट देखेंगे पहाड़ों के अंदर में एक बहुत कॉमन चीज होती है कि एक घास होती है जिसको कहते हैं बिच्छू घास।
बिच्छू घास, यस सर।
वो बिच्छू घास जो होता है जब लग जाता है तो शरीर पे बड़ी खुजली होती है, लेकिन उसका सबसे अच्छी चीज क्या है कि जहां पर भी बिच्छू घास होता है उसके पास में एक पालक का पेड़ होता है, उसको कहते हैं जंगली पालक, उसको आप रगड़ लो तो खुजली खत्म हो जाती है।
हाँ, यस यस। जंगली खुजली खत्म हो जाती है,
तो सोल्यूशन भी वहीं पे है, नेचर में वहीं पे है।
सोल्यूशन में, नेचर में ही है। सो सर, आपने अपना थोड़ा कीमती समय हमें दिया। मैं आपसे आखिरी सवाल लूंगा, आप हमारे दर्शकों को क्या सजेशन देना चाहेंगे कि वो कैसे फिट रहें और कैसे हेल्थी रहें?
ये सबसे पहले तो मैं कहूँगा कि भाई at least give yourself an hour or two daily. अगर आपको जितना भी आपकी लाइफ है उसके अंदर में जो है आधा घंटा, एक घंटा, कम से कम एक घंटा होता अपने शरीर को दो, because उसके बिना फिर बाकी सब चीज़ें बेकार है। एक घंटा शरीर को दो। आज की तारीख में बड़े शहरों के अंदर में, दिल्ली वगैरह में सरकार ने जिम लगा दिए हैं, पार्क्स में, पार्क्स इतने अच्छे हैं, रोड्स हैं, निकलो थोड़ा सा, अगर सुबह नहीं निकल सकते शाम को निकलो, किसी भी एक टाइम पे एक घंटा शरीर को दो, वो बहुत ज़रूरी है। उसके बाद अपनी फूड हैबिट्स को थोड़ा सा हम कंट्रोल करें, ठीक है। अगर फूड हैबिट्स हमारी कंट्रोल में है तो नथिंग बेटर देन that जो होता है। अगर ये दो चीज़ें हम कर लेते हैं एंड जितना ज़्यादा हम जो होता है ना अपने जो Medicinal system, traditional medicinal system को देखें, जैसे हम देखें कि हमारा इस गवर्नमेंट की मैं बात करूँ तो उन्होंने एक बहुत अच्छी चीज़ करी कि उन्होंने एक मंत्रालय बनाया, आयुष मंत्रालय।
जैसे आयुष मंत्रालय।
आयुष मंत्रालय जो होता है जिसमें कि आयुर्वेदा, योगा, सिद्ध, आपके होम्योपैथी ना, इन सबको प्रमोट कर रहे हैं। ये बहुत अच्छी चीज़ है। अब इसको जितना ज़्यादा स्कूल्स करिकुलम में लेकर के आओ और इसको प्रमोट करो, जितना हम अपने फूड हैबिट्स को, 2-3 चीज़ों को अगर हम फॉलो कर ले तो कोई किसी भी चीज़ से हम लड़ सकते हैं, ठीक है। That is, हम अपने फूड हैबिट्स को अच्छा रखें और डेली अपने शरीर को एटलीस्ट 1 घंटा दें, ठीक है, तो कोई प्रॉब्लम का सोल्यूशन।
डेफिनेटली। सर ने एक बहुत अच्छी सोल्यूशन हमें बताया कि हमें अपने जो ट्रेडिशनल मेथड है उसकी तरफ थोड़ा सा मूव करना चाहिए अब, क्योंकि वो बहुत ही बेहतरीन मेथड है, पुराने समय से चला आ रहा है, हमें उसको अपनाना चाहिए। तो ये थे कुंवर प्रताप सिंह जी हमारे साथ, GEORGIANS ACADEMY के ऑनर। सो आपने सर अपना कीमती समय दिया, उसके लिए धन्यवाद हमारे शो में।
Thank you.
सो मैं Rahul Sharma और कैमरे के पीछे हैं विपिन नायक जी।